सूप्रभाद छातरों, सूप्रभाद रैंट आज हम बड़े ही खुश है क्योंकि आज हम अपनी खिंदी की बुक में से करने वाले हैं पाठ दो चतूर खरगोश इसको हम एक एक्ट के रुप में करेंगे So enjoy everyone बहुत पुरानी बात है तंड़क्वन में एक खरोवा था खरोवा देनारी बिली जमीनी ती वहां बहुत से खरगोश रहते थे खरगोशों के तो इस जमीन के अंगर थे में जिंदा इतन लोगा फूद्वे रहते नरम नरम भास खाते राट को अपने खरबों में सो जाते वे साथ बहुत प्रशल लेते उसी चेंगल में कुछ हाथी आ गए हाथियों के जिंद में कुछ सरार्थी हाथी थे वे अपनी सुन से छोटे पेट तोड़ देते पॉद्वे कुझल देते हाथियों के जिंद में एक दूसरे से लड़ते कभी एक फोटा हाथी नीचे फोटा कभी दूसरा हाथि पानी से बहुत प्यार सर्थिक है वे सुन्द में पानी भर्षर कर नहाते फिर सरोवर के किनारे भिट्टी में लोट लगाते नरं जबी उनके भार से दब जाती साथ हुए कई खते परिमार द्रीज दब जातें इससे खरोस बहुत दुखी थे खरोस के सर्दार ने एक उपाय कोचा कुछ चुने हुए खरोस के साथ वो फांजियों के सर्दार के साथ गया कुछ दूरी पर बैठकर खरोस करदार ने अपने अगली पाप उठाया, उससे उन्हें हाथ जोड़कर नमस्तार किया, हाथी ने शूद उठाकर नमस्तार कर उच्छ दिया खरबुष सतार बोला, हम चान के बंजे हैं, चान में आप हमारे भाई अधूर को देख सकते हैं, हमारे सुस्त भाई धर्ती पर रहने आए हैं, चन्ना मारोष सरूबर में आके हैं, हम से मिले पे आपसे नाराज दे, क्यों नाराज हैं? हमने क्या दिया हैं, खरबुष बोला, सरूबर में समीत तारन विट्टी से सुराख कर हमने अपने घर बनाए हैं, आपके आने से सुराख दब दे, जिससे चन्ना मामा के बहुत सिर्माने दब दे, इसलिए हैं आपसे नाराज हैं, खरबुष आगे बोला, वे राज को सरूबर में आये के, और उन्हें जिए जिसकर अच्छा नहीं लगेगा, पुझिमा की राज की चन्ना में बोला अकार में निकला, कवर के सेट भी करणोवर में हलकी हलकी लगे उठ रही थी, चांद लहरों के साथ उन्हें नीचे हो रहा था, हाथी और खर्गोष महा पुरूष गये, खर्गोष सर्दार बोला, देखें माराज चन्या मामा जुस्ते से ताफ रहे हैं, आप जली लहाज से दूर चले जाएं, लगता है मामा बहुत नाराज वो रहे हैं, हाथीयों के सर्दार ने अपनी जूर्ट उठाई, जूर्ट की तरफ देखा, सभी डर गये थे, सर्दार ने अपनी जूर्ट उपर उठाई, सभी हाथीयों ने ऐसा ही किया, अब सर्दार बोला, चमकते हुए चांद को हमारा नमस्कार, हम अपनी गल्ती मांगते हैं, वो हमें चमा करें, हम अभी दूसरे चंगल में चले जाते हैं, अब ऐसा कभी भी नहीं करेंगे, इससे दूसरों को तख्रीक हो.